दोस्तों इस वीडियो में आपको chatgpt के बारे में सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी, जैसे कि chatgpt kya hota hai, कैसे ये काम करता है और आपको कैसे इसका यूज़ करना है, और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी। लेकिन गाइज इससे पहले मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहता हूं ताकि ये आपको सीखना समझना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज आप लोग ना पीछे रह जाओगे। गाइज आपने सुना होगा कि बहुत टाइम पहले ना जब हमारे देश में कंप्यूटर का युग आया था, कंप्यूटर आया था, तो उस टाइम पे लोगों ने कहा था कि भैया यहाँ पर ना बेरोजगारी बहुत बढ़ जाएगी, जो कंप्यूटर है ना वो लोगों की जॉब खा जाएंगी। लेकिन हुआ उसका बिल्कुल उल्टा। कंप्यूटर आने के बाद दोस्तों बहुत सारे लोगों ने उस टाइम पे जिनको जो समझ थी, जिन्होंने उसका फ़ायदा उठाया, उन लोगों ने उस टाइम पे उसको एक्सेप्ट किया और उसको सीखा और अपने आप को अपडेट किया, और आज वो ना गाइज बहुत बड़े-बड़े लेवल पर हैं, बहुत बड़े-बड़े बिजनेस बना चुके हैं, क्योंकि उन्होंने स्टार्टिंग के लेवल पर उन्होंने वो चीज़ सीखी, समझी और उसका फ़ायदा उठाया। तो सेम टू सेम गाइज यहाँ पर chatgpt भी ऐसे ही काम करता है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। और गाइज chatgpt सीखने के इतने सारे फ़ायदे हैं कि आप यहाँ से ना पैसे भी कमा सकते हो। वो मैं आपको अभी आगे चलकर बताऊंगा कैसे आप chatgpt से बहुत कुछ कर सकते हो। वीडियो को ध्यान से देखिएगा तभी आप सीख पाएंगे। हेलो गाइस, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel humsafar tech. दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि आखिर chatgpt kya hai. दोस्तों chatgpt एक ऐसा सिस्टम है, ऐसा एक एआई है जिसको हम रोबोटिक मशीन जिस तरीके से काम करती है ठीक उसी तरीके से chatgpt भी काम करता है। यहाँ पर बेसिकली टेक्नोलॉजी का यूज करके ना एक बहुत ही कमाल का जो है एक सॉफ्टवेयर बनाया गया है जिसके थ्रू आप ना अपने किसी भी क्वेश्चन का आंसर पूछ सकते हैं। मान के चलिए आपको जॉब के लिए अप्लाई करना है, आपको ईमेल करनी है, आपको ईमेल लिखने में दिक्कत आ रही है, तो आप आसानी से उसको बोलेंगे कि आप भाई एक मेरे को ना जॉब की ईमेल लिख के दे। वो आपको पूरी की पूरी ना 10 से 15-20 सेकंड में आपको पूरी की पूरी मेल लिख कर दे देगा। इसके अलावा मान के चले कि आपको अपनी वाइफ को खुश करना है या अपनी गर्लफ्रेंड को आपको एक नया लव लेटर लिखना है, तो आपको बस लव लेटर टाइप करना है। आप चाहे हिंदी में लिख सकते हो, चाहे इंग्लिश में लिखवाना चाहते हो, तो वो सारा का सारा काम खुद करके देगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप पैसा कमाना चाहते हो तो आप ब्लॉग्स यानी कि कंटेंट राइटिंग करके आप जो है यहाँ पर पैसा कमा सकते हैं। आपको सिर्फ टॉपिक डालना है और सारा का सारा आंसर यहाँ पर जो है खुद ब खुद यहाँ पर जो है chatgpt बनाकर आपको दे देगा। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि भैया ये काम तो गूगल भी कर सकता है, हम गूगल पर सर्च करेंगे तो डायरेक्टली हमें इजीली रिजल्ट मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब भी हम कोई चीज़ गूगल पर सर्च करते हैं ना, वहां पर हमें बहुत सारे रिजल्ट दिखाए जाते हैं और बहुत सारी अलग-अलग वेबसाइट पर हम जाते हैं तो वहां पर ना हमें डिसाइड करना होता है कि हमें कौन सा कंटेंट, यानी कि मान के चलिए फॉर एग्जांपल कि मैंने कोई चीज़ सर्च करी, ठीक है, अब हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन सी उसमें इंफॉर्मेशन सही है, कौन सी गलत है, क्योंकि गाइज वो गूगल सिर्फ ना हमें रिकमेंड करता है कि आप यहाँ यहाँ से पढ़ लीजिएगा, और वहाँ पर ना वही वेबसाइट हमें दिखाई जाती है जिसमें एसईओ किया जाता है, यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। तो गाइज यहाँ पर कुछ अलग है, यानी कि chatgpt इसलिए गूगल से अलग है क्योंकि यहाँ पर ना chatgpt ऑटोमेटिकली अपने आप में ही एक बहुत ही कमाल का एक सॉफ्टवेयर है, आप समझ सकते हैं रोबोट है। जिस तरीके से बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों में आज के टाइम में गाड़ियां बनाई जाती है तो सारे रोबोट के थ्रू बनाई जाती है, तो ठीक उसी तरीके से जब हम कोई टॉपिक सर्च करते हैं chatgpt में तो गाइज यहाँ पर ना वो अंदर ही अंदर बहुत सारे रिजल्ट इकट्ठा करता है और जो एकदम सही इंफॉर्मेशन है ना वो आपके सामने लेकर आता है। तो कैसे आपको chatgpt का यूज करना है चलिए अब जानते हैं।
सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर, अपने लैपटॉप पीसी पर ब्राउज़र ओपन करना है। अब आप सर्च करेंगे chatgpt. सर्च करते ही आपके सामने जो पहली वेबसाइट है openai डॉट कॉम, आपको इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो ट्राई chatgpt क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक इंटरफेस नज़र आएगा। आपको सिंपली यहाँ पर दो ऑप्शन नज़र आएंगे। सबसे पहला है साइन इन, यानी कि अगर आपका पहले से अकाउंट बना हुआ है तो आप डायरेक्टली साइन इन कर लेंगे। अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया अब तक तो आप साइन अप करेंगे और यहाँ पर आपको सबसे पहले एक अकाउंट बनाना होगा। चाहे तो आप डायरेक्टली यहाँ पर जो है गूगल से भी लॉगिन कर पाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पर अपना जीमेल आईडी को एंटर करते हैं, उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। अब आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड बना लेना है और उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपकी जीमेल आईडी पर एक ईमेल भेज दिया गया है chatgpt की तरफ से और यहाँ पर हमें ईमेल भी आ चुका है। क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको वेरीफाई ईमेल एड्रेस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर एक और पेज खुलकर आ जाएगा। अब आपको सबसे पहले वेरीफाई करना पड़ेगा, verify you are human, okay ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को एंटर कर लेना है और कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर को अपना वेरीफाई करना पड़ेगा, तो मोबाइल नंबर को एंटर कर लेंगे। उसके बाद अगर आप इसी नंबर से व्हाट्सएप चलाते हैं तो आप यस पर क्लिक करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि कोड आपको व्हाट्सएप के थ्रू मिले तो आप क्लिक कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि एसएमएस के थ्रू मिले तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को फिलअप करेंगे और यहाँ पर थोड़ा वेट करेंगे। अब आप सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट करते जाएंगे, डन करेंगे और आप हमारा अकाउंट जो है सक्सेसफुली डन हो चुका है। बहुत ही सिंपल इंटरफेस है गाइस इस chatgpt का और यहाँ पर एग्जाम्पल्स भी कुछ बताए गए हैं, साथ ही साथ में यहाँ पर क्या क्या काम कर सकता है यहाँ पर बताए गए हैं और यहाँ पर इसकी कुछ लिमिटेशंस भी हैं। यहाँ पर बताया गया है कि कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर जो है इनकरेक्ट हो सकती है। इसके अलावा गाइज यहाँ पर और भी चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि यहाँ पर limited knowledge of world and events after 2021, यानी कि 2021 के बाद जो है दो साल की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर कम मिलेगी आपको, लेकिन कुछ हद तक मिल जाएगी। अब मान के चलिए कि आपको किसी को ईमेल करना है, मान के चलिए आप जो है नई जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको उसके लिए एक ईमेल लिखना है, तो आपको सिंपली यहाँ पर लिखना होगा जो भी आप लिखना चाहते हैं। मान के चलिए कि न्यू जॉब अप्लाइंग, ठीक है, तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, अप्लाइंग ईमेल, ठीक है, हमने यहाँ पर लिखा और हम करते हैं सेंड। थोड़ा आप वेट करेंगे, यहाँ पर ऑटोमेटिकली अगर आपकी इंग्लिश गलत भी होगी तो भी ये समझ जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा मैं अभी कुछ नहीं कर रहा हूँ, ये ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पर पूरी की पूरी एक ईमेल तैयार करके दे रहा है और आपको कुछ नहीं करना गाइज, सिंपली आपको इसको कॉपी करना है और यहाँ पर जो है आपको डियर सर लिखना है या फिर मैनेजर का अगर आप नाम लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। इसके अलावा आपको सब्जेक्ट में यहाँ पर जो है जॉब टाइटल में क्या जॉब का प्रोफाइल है, अकाउंटेंट है या फिर आपका असिस्टेंट है, कौन सी कंपनी है, यहाँ पर कंपनी का नाम लिख देंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत चेंजेस करने हैं और यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है और ईमेल को सेंड कर देना है। सिंपली कॉपी करेंगे यहाँ से और यहाँ पर सारे की सारी यहाँ पर ईमेल बनाकर इन्होंने यहाँ पर दे दी है। इसके अलावा दोस्तों आप कुछ भी काम इससे करवा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर जो है लव लेटर करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ हिंदी, मैंने लिखा लव लेटर हिंदी और यहाँ पर मैं थोड़ा सा वेट करूँगा, यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पर लिखना स्टार्ट करेगा। देखिए मैंने लव लेटर हिंदी लिखा और यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली लिख के दे रहा है। तुम्हारे बिना मेरी ज़िंदगी बेकार है, तुम्हारे साथ होना मेरे लिए एक सपना है जो सच हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें भाई, बहुत ही कमाल का यार ये एआई है। सच बताऊँ गाइज, जब मैंने इसको फर्स्ट टाइम यूज़ किया था ना तो मैं ना इसका फ़ैन हो गया था, इसलिए मैं मजबूरन इस पर वीडियो बनाना पड़ा क्योंकि इसके बारे में आपको भी पता होना बहुत ज़रूरी है। और यार दोस्तों comment करके ज़रूर बताओ कि आपको chatgpt कैसा लग रहा है, क्या सोचना है आपका इसके बारे में। यहाँ पर देखिएगा पूरा का पूरा लिख के दे दिया है। अगर आपको कोई ब्लॉग्स लिखने हैं, कंटेंट राइटिंग आप करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लिखता हूँ प्राणायाम, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर योगा का लिखा और यहाँ पर मैं प्राणायाम के बारे में कुछ जानना चाहता हूँ, मैंने प्राणायाम लिखा और यहाँ पर देखिए आप कि प्राणायाम के बारे में सारा कुछ इसने ऑटोमेटिकली लिख के दे दिया है। अब जो पर्सन जो है ब्लॉग्स कंटेंट राइटिंग करते हैं उनके लिए बहुत ही कमाल का ये टूल्स है गाइस। और सबसे कमाल की बात यह है कि अगर जो ये इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा है ना, अगर आप चाहते हैं कि इसमें कुछ आपको और अलग से इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इसको यहाँ पर जो है रीजनरेट कर सकते हैं, ठीक है। रीजनरेट का मतलब क्या होगा कि जो जवाब यहाँ पर प्राणायाम का दिया था उसको हटकर कुछ और जवाब यहाँ पर लिख के देगा ये आपको। बहुत ही कमाल की चीज़ें देखिए, बिल्कुल जो पहला जवाब था कुछ और था, अभी जो जवाब दे रहा है कुछ और लिख के आपको दिया है। अब यहाँ पर सिंपली करना क्या होता है, सिंपली कॉपी करना होता है और जहाँ पर भी पेस्ट करना है सिंपली यहाँ से कॉपी करेंगे और जहाँ पर भी पेस्ट करना है वहाँ पर आसानी से पेस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो भी आप सर्च करते हैं ना ऑटोमेटिकली यहाँ पर सेव हो जाता है। अगर आप चाहते हैं इसको डिलीट करना तो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड नजर आएगा क्लियर, तो क्लियर पर क्लिक करेंगे और कंफर्म करेंगे, यहाँ पर हमारा क्लियर हो चुका है। तो इस तरीके से गाइज आप बहुत ही कमाल का chatgpt टूल्स का यूज़ करके अपने आप को स्मार्ट बना सकते हैं और इससे पैसे भी कमा सकते हैं।